गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम Physics चैप्टर थर्टीन थर्टीन का अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिक युक्तियाँ का Part 2 का अध्ययन करेंगे। इसमें हम पढ़ेंगे बाह्य अर्धचालक क्या है। उसके पहले हमने पढ़ा निज अर्धचालक क्या है, ठीक है। तो इसमें हम पढ़ेंगे बाह्य अर्धचालक के प्रकार, ठीक है। बाह्य अर्धचालक के प्रकार कौन कौन से हैं, तो आपके दो टाइप्स हैं, कौन से टाइप्स हैं, एन टाइप्स है और पी टाइप्स है, ठीक है। तो देखते हैं हम, ठीक है। आपको हेडिंग डाल लेना है बाह्य अर्धचालक के प्रकार, ठीक है। तो उसके प्रकार डालने हैं कि बाह्य अर्धचालक दो प्रकार के होते हैं। बाह्य अर्धचालक क्या लिखा है, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर मतलब बाह्य अर्धचालक, ठीक है। सेमीकंडक्टर मतलब अर्धचालक, ठीक, एक्सट्रिंसिक मतलब बाह्य, ठीक है। तो जो बाह्य अर्धचालक हैं उसके दो प्रकार हैं, दो टाइप्स हैं, ठीक, एन टाइप से पी टाइप से। तो एन टाइप से क्या है, तो एन टाइप्स को आपको ये चित्र बनाना है। इसमें देखिए बीच में नाभिक दिया हुआ है, नाभिक में जर्मेनियम दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको आपको बना लेना है। और इसके बाद देखेंगे ठीक नीचे आपका दाता स्तर में जो इलेक्ट्रॉन दिए जा रहे हैं, ठीक है, तो ये बना हुआ है यहाँ पर। इसको आपको इस चित्र को भी बना लेना है। इसके बाद देखें फिर आगे आपको लिखना क्या है, इसमें लिखेंगे यदि, ठीक है, नैज अर्धचालक सिलिकॉन जर्मेनी जर्मेनियम चतुर्थ संयोजी, ठीक, जो सिलिकॉन और जर्मेनियम है वो नैज अर्धचालक में क्या है, चतुर्थ संयोजी, ठीक, में पंच संयोजी तत्व फास्फोरस, ठीक, आर्सेनिक, ठीक है, और एंटीमनी, ठीक, अशुद्धि के रूप में मिलाए जाएं तब बनने वाले अर्धचालक को एन टाइप अपद्रव्यी अर्धचालक कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, अर्ध एन टाइप अपद्रव्यी अर्धचालक कहते हैं। यदि पंच संयोजी तत्व पी अशुद्धि के रूप में मिलाया जाता है तब इसका एक परमाणु जर्मेनियम क्रिस्टल से एक जर्मेनियम परमाणु को विस्थापित कर देता है, ठीक। पी के बाह्यतम कोश में यस संयोजी ऋण इलेक्ट्रॉन, ठीक है, पी के बाह्यतम कोश में पांच संयोजी ऋण इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं, ठीक है। क्या कह रहा है कि जो पी के बाह्यतम कोश में वो पांच संयोजी ऋण इलेक्ट्रॉन होते हैं, उपस्थित होते हैं, अतः यह निकटवर्ती चार जर्मेनियम परमाणुओं से एक एक ऋण इलेक्ट्रॉन का साझा कर चार सहसंयोजी आबंध बना लेता है, ठीक है। फिर देखें आगे, परंतु एक मुक्त ऋण इलेक्ट्रॉन शेष बचा रहता है। एक पी परमाणु से एक मुक्त ऋण इलेक्ट्रॉन प्राप्त होता है, अतः पंच संयोजी अशुद्धियों को दाता अशुद्धि कहते हैं, ठीक है। इन दाता अशुद्धियों का दाता स्तर वर्जित ऊर्जा अंतराल से चालन बैंड से कुछ दूरी नीचे होता है, ठीक। अतः अल्प ऊर्जा से ऋण इलेक्ट्रॉन दाता स्तर से चालन बैंड में पहुंच जाते हैं। संयोजी बैंड में होलों की संख्या चालन बैंड में ऋण इलेक्ट्रॉन की संख्या से कम होती है, फिर देखें आगे, तो एन टाइप अपद्रव्यी अर्धचालक में ऋण इलेक्ट्रॉन बहुसंख्यक आवेश वाहक तथा होल अल्पसंख्यक आवेश वाहक होते हैं। फिर इसके बाद देखें ये हो गया आपका, ठीक है। अब देखें पी टाइप क्या है, ठीक है, तो देखेंगे पी टाइप अर्धचालक आपका क्या है, तो देखें इसमें नाभिक बना है, नाभिक में जर्मेनियम आपको दिख रहा है, ठीक है। तो इसको आपको, ठीक है, बनाना है इस चित्र को। चित्र बनाने के बाद देखें क्या करना है, ठीक है। इसमें ग्राही एक इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, ग्राही स्तर है ये आपका, ठीक है, ग्राह मतलब ले रहा है, ठीक है। तो देखेंगे यहाँ पर लिखना क्या है आपको इसमें, इस चित्र को बनाने के बाद लिखेंगे पी टाइप अपद्रव्यी अर्धचालकों में बहुसंख्यक आवेश वाहक होल तथा अल्पसंख्यक आवेश वाहक ऋण इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। फिर देखें क्या है पीएन जंक्शन संधि, ठीक है। पीएन संधि क्या है, यदि पी प्रकार के अर्धचालकों को परमाणवीय रूप से एन प्रकार के अर्धचालकों के साथ संयोजित कर जा करते हैं तब बनने वाली युक्ति को पीएन संधि कहते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए क्या है, पीएन संधि बनाने के लिए विसरण विधि का उपयोग करते हैं, ठीक है। एक पी प्रकार के अर्धचालक पर पंच संयोजी अशुद्धियों का लेप करके इसे भट्टी में उच्च ताप पर गर्म किया जाता है। जिस भाग तक अशुद्धियों का विसरण होता है वह भाग एन प्रकार तथा शेष भाग पी प्रकार का अर्धचालक बन जाता है, ठीक है। फिर देखिए हेडिंग क्या है, पीएन संधि की क्रिया है, तो आपको पीएन संधि की क्रिया में इस चित्र को आपको बनाना है, ठीक है। इसमें विसरण दिया है और विसरण धारा दी हुई है, ठीक है। और देखिए आगे क्या है, पी टाइप और एन टाइप प्रकार दिया है यहाँ पर, ठीक है। और इसमें क्या है, स्मॉल करंट है इसमें, मतलब ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो ये आपकी माइनस और प्लस में आपका जो ये परत दी हुई है, इसको हम बोलेंगे अवक्षय परत, ठीक है। तो यहाँ पर इसको बनाना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर पी टाइप एन टाइप क्या लिखा, क्या लिखा, इलेक्ट्रिकी इलेक्ट्रिकली, ठीक है, न्यूट्रल, ठीक है। फिर देखें आगे क्या है, आगे देखेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर लिखा है अवशेषी विद्युत क्षेत्र, ठीक, ठीक, अवरोधी विभव, तो तो यहाँ पर अवरोधी विद्युत क्षेत्र क्या है, कैपिटल ई बी है, ठीक, ठीक, अवरोधी विभव क्या है, वी बी है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें लिखना है अवरोधी विद्युत क्षेत्र ई बी बराबर वी बी अपान डी, ठीक है, कैपिटल ई बराबर minus D V upon D X, ठीक है। तो देखेंगे आगे क्या है, ठीक, पी एन संधि के भाग में पी भाग में होलों का संख्या घनत्व होता है, एन भाग में इलेक्ट्रॉन संख्या घनत्व अधिक होता है, ठीक है। पी एन संधि के भाग में मतलब पी भाग में क्या होते हैं, होल होते हैं, ठीक है। जो बड़े बड़े बने हैं क्या है, आपकी होलों की संख्याएं हैं, ठीक है। तो कह रहा है होलों का संख्या घनत्व तथा एन भाग में जो एन टाइप आपका दिया है उसमें इलेक्ट्रॉन संख्या घनत्व अधिक होता है, कह रहा है, तो आवेश वाहकों की सांद्रता में अंतर होने के कारण पी भाग से होल एन भाग की ओर तथा एन भाग से ऋण इलेक्ट्रॉन पी भाग की ओर विसरित होते हैं। ठीक है, क्या कह रहे हैं कि आवेश वाहकों की सांद्रता में अंतर होने के कारण पी भाग से जो होल होते हैं वो एन भाग की ओर जाते हैं तथा एन भाग से ऋण इलेक्ट्रॉन पी भाग की ओर विसरित होते हैं। ठीक है, फिर देखें संधि तल के निकट एक, एक अल्प भाग में होल ऋण इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर उदासीन हो जाते हैं। ठीक है, संधि तल के निकट मुक्त आवेश वाहक रहित इस पतली परत को अवक्षय परत कहते हैं। ठीक है, फिर देखें आगे, क्या अवक्षय परत के पी भाग की ओर ऋणावेश तथा एन भाग की ओर धनावेश उपस्थित होता है। ठीक है, तो कह रहा है कि अवक्षय परत के पी भाग की ओर ऋणावेश तथा एन भाग की ओर धनावेश उपस्थित होता है। अतः अवक्षय परत के कारण एक विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है, जिसे अवरोधी विद्युत क्षेत्र ईबी कहते हैं। इस अवरोधी विद्युत क्षेत्र के कारण संधि तल पर एक विभव रो-, ठीक है, विभव रोचिका अथवा अवरोधी विभव उत्पन्न होता है। ठीक है, जो पी भाग से होलों को एन भाग की ओर तथा एन भाग से ऋण इलेक्ट्रॉन को पी भाग की ओर गति करने से रोकता है। ठीक है, विभव रोधिका का मान अवक्षय परत की मोटाई, अर्धचालक की प्रकृति एवं अपद्रव्यों की सांद्रता पर निर्भर करता है। ठीक है, यदि अवरोधी विभव वी बी तथा अवक्षय परत की मोटाई डी हो तब अवरोधी विद्युत क्षेत्र ई बी बराबर वी बी अपान डी हो जाएगा। ठीक है, पी एन संधि डायोड क्या है तो देखेंगे यहाँ पर पी एन संधि डायोड वायसीकरण क्या है। ठीक है, देखेंगे यहाँ पर तो पी एन संधि डायोड वायसीकरण हेडिंग डाल के इसके अंदर देखें क्या करना है। इसके दो भाग हैं। ठीक है, कौन कौन से हैं देखिए, कह रहा है पी एन संधि डायोड वायसीकरण किससे होता है। देखिए पी एन संधि डायोड से बैटरी संयोजित करना, ठीक है, इसका काम है। ठीक है, अब देखिए इसमें क्या करना है, इसके दो भाग हैं, कौन कौन से हैं, फॉरवर्ड बायस मतलब मतलब अग्र अभिनति, ठीक है, रिवर्स बायस मतलब पश्च अभिनति, इसके दो प्रकार हैं। पी एन संधि डायोड वायसीकरण के दो प्रकार हैं, कौन से, अग्र अभिनति तथा पश्च अभिनति। ठीक है, फॉरवर्ड बायस, ठीक है, और रिवर्स बायस। तो पहले पढ़ेंगे फॉरवर्ड मतलब मतलब अग्र अभिनति। ठीक है, तो फॉरवर्ड बायस क्या है तो देखेंगे चित्र बना हुआ है, यहाँ पर एक पूरा परिपथ तैयार है, इसमें पी एन संधि डायोड आपका दिया हुआ है। तो इसमें देखिए पी पार्ट क्या है, पी पार्ट में ठीक है पॉजिटिव टर्मिनल आपका दिया से संयोजित किया जाता है, ठीक है, और एन पार्ट को निगेटिव टर्मिनल से संयोजित किया जाता है। ठीक है, फिर देखिए आगे आगे दिया हुआ है आपका परिपथ, तो परिपथ में आपको होल दिख रहे हैं, ठीक है, और अवक्षय परत दी हुई है। ठीक है, तो होल क्या कर रहे हैं, पी से एन टाइप की ओर, एन की ओर जा रहे हैं। ठीक है, फिर देखिए आगे दो टर्मिनल दिए हैं, प्लस और माइनस। ठीक है, फिर देखिए इसके आगे इसमें क्या करना है, लिखना है। ठीक है, देखिए लिखना है अग्र अभिनत में पीएन संधि डायोड के अग्र बायसीकरण की की अवस्था में बैटरी द्वारा आरोपित विद्युत क्षेत्र कैपिटल ई तथा अवरोधी विद्युत क्षेत्र कैपिटल ई भी परस्पर विपरीत दिशा में होते हैं।
ठीक है, आरोपित वोल्टता के मान में अल्प वृद्धि से अवक्षय परत की मोटाई तथा अवरोधी विद्युत विभव रोधिका घटकर शून्य हो जाते हैं। यथा पी भाग से होल एन भाग की ओर तथा एन भाग से इलेक्ट्रॉन पी भाग की ओर गति प्रारंभ कर देते हैं। ठीक है, विभव के मान में वृद्धि करने पर विद्युत धारा के मान में चर घातांकी रूप से वृद्धि होती है। फिर क्या है, पीएन संधि डायोड के अग्रबाह्यीकरण की अवस्था में इसका व्यवहार एक चालक की भांति होता है। ठीक है, फिर देखिए आगे क्या है, रिवर्स बायस। ठीक है, उत्क्रम अभिनति। तो देखें क्या है, यदि पीएन संधि डायोड के पी भाग को बैटरी के ऋण टर्मिनल से तथा एन भाग को बैटरी के धन टर्मिनल से संयोजित कर दिया जाए, तब इस प्रकार के संयोजन को पश्च अभिनति पश्च दिशिक संयोजन कहते हैं। ठीक है, तो ये आपका है रिवर्स बायस। ठीक है, तो यहाँ पर पीएन संधि डायोड के पी भाग को बैटरी के ऋण टर्मिनल से और इसमें उल्टा काम है, ठीक है, तथा एन भाग को बैटरी के धन टर्मिनल से संयोजित कर दिया जाए। ठीक है, तब इस प्रकार के संयोजन को क्या बोलते हैं, ठीक है, बोलते हैं पश्च अभिनति। क्या बोलते हैं, पश्च दिशिक संयोजन। ठीक है, आपको हेडिंग इसमें डालना है पश्च अभिनति, रिवर्स बायस। ठीक है, तो इसमें बताया गया कि जो आपका पी भाग होता है वो क्या होता है, ऋण टर्मिनल से संयोजित होता है, और एन भाग क्या होता है वो, ठीक है, बैटरी के धन टर्मिनल से संयोजित किया है, किया जाता है, तब हमारा बनता है पश्च दिशिक संयोजन बनता है। ठीक है, फिर देखिए आगे आपका ये चित्र दिया है, देखिए यहाँ पर पी भाग में होल दिए हैं और एन भाग में भी आपके होल दे दिए हुए हैं और बीच में आपका अवक्षय परत दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखेंगे क्या आपको ये चित्र बना के, ठीक है, इसके बाद फिर अगली हेडिंग है। ठीक है, अगली हेडिंग देखें क्या है, पीएन संधि डायोड का प्रतिरोध। तो क्या लिखना है, पीएन संधि डायोड एक, एक आरेखिक युक्ति है, अतः यह ओम के नियम के की अनुपालना नहीं करती है। तो ऐसी युक्तियों के लिए गति के प्रतिरोध परिभाषित किए जाते हैं क्योंकि इनके लिए प्रतिरोध का मान नियत नहीं होता है। ठीक है, अब देखिए अग्र गति के प्रतिरोध क्या है, तो आर एफ बराबर आपको लिखना है अग्र वोल्टता में अल्प परिवर्तन डेल्टा वी एफ अपान अग्र धारा में संगत परिवर्तन डेल्टा आई एफ. ठीक है, तो लिखने हैं अग्र गति के प्रतिरोध का मान अल्प होता है, एक से सौ ओम के मध्य होता है। फिर देखिए पश्च गति के प्रतिरोध क्या है, तो आर आपका क्या है, आर ठीक बराबर क्या है, पश्च वोल्टता में ठीक अल्प परिवर्तन अपान पश्च धारा में संगत परिवर्तन delta we are upon delta I R. तो आर और कैपिटल आर सफिक्स में स्मॉल are दिया हुआ है, तो इसको बोलेंगे पश्च गतिक प्रतिरोध। ठीक है, फिर इसमें देखिए लिखा है तुलनात्मक रूप से पश्च गतिक प्रतिरोध का मान अत्यधिक दस की पावर छः ओम होता है।
तो ये आपका हो गया। फिर देखिए दिष्टकारी पढ़ना है, ठीक है। दिष्टकारी क्या है, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसमें देखिए एसी वोल्टेज करंट दिया है, रेक्टिफायर डिवाइस, रेक्टिफिकेशन प्रोसेस, ठीक, डीसी वोल्टेज जो करंट है, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट में सबसे पहले आपको पढ़ना है इसमें क्या है, तो इसमें हमको पढ़ना है अर्ध तरंग दिष्टकारी, ठीक है, हाफ वेव, ठीक, रेक्टिफायर। तो ये क्या है, अर्ध तरंग दिष्टकारी, ठीक है। तो इसको हम पढ़ेंगे अर्ध तरंग दिष्टकारी को। सबसे पहले इसमें चित्र को देखेंगे। चित्र में हमारा, ठीक है, चित्र आपको दिख रहा है, ट्रांसफार्मर बना हुआ है, ठीक है, और एक कुंडली आपको दिख रही है इसमें। तो यहाँ पर पीएन संधि डायोड भी दिया हुआ है और आपका प्रतिरोध भी बना है, दिया हुआ है, ठीक है। अब देखें यहाँ पर, ठीक है, वोल्टेज करंट भी आपका दिया जा रहा है इसमें, ठीक है, और लोड प्रतिरोध भी दिया है कैपिटल आर एल, ठीक है। तो देखेंगे इसमें हमको क्या लिखना है, हमने हमें इसमें लिखना है चित्र। अब ये ग्राफ आपको दिख रहा है, इसको भी बना लेना है, ठीक है। इसमें आपका, ठीक है, ये विभव आपका अंदर मतलब इन आउट में दिया हुआ है, समय आपका टी दिया हुआ है। तो हमें क्या लिखना है, ठीक है, आंतरिक विभव और बाहरी बाह्य विभव। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखना है, वह युक्ति जो दी गई प्रत्यावर्ती वोल्टता के केवल आधे भाग का ही दिष्टीकरण करे अर्ध तरंग दिष्टकारी कहलाता है। फिर देखिए परिपथ इसका, तो परिपथ में क्या लिखेंगे, अर्ध तरंग दिष्टकारी के परिपथ में ट्रांसफार्मर की प्राथमिक कुंडली के साथ दी गई प्रत्यावर्ती वोल्टता स्रोत को संयोजित करते हैं। द्वितीयक कुंडली के साथ एक पीएन संधि डायोड तथा लोड प्रतिरोध श्रेणी क्रम में संयोजित किए जाते हैं। लोड प्रतिरोध के सिरों पर निर्गत वोल्टता प्राप्त की जाती है। फिर देखिए कार्यविधि क्या है, प्रत्यावर्ती वोल्टता के प्रथम धनात्मक अर्धचक्र के संगत द्वितीय कुंडली का यस वन सिरा धनात्मक तथा यस टू सिरा ऋणात्मक हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका क्या है, अर्ध तरंग दिष्टकारी है। तो कह रहा है कि प्रत्यावर्ती वोल्टता के प्रथम धनात्मक अर्धचक्र के संगत द्वितीय कुंडली का यस वन सिरा धनात्मक है तथा यस टू सिरा ऋणात्मक हो जाता है। अतः पीएन संधि डायोड अग्र बायस की अवस्था में आ जाता है एवं लोड प्रतिरोध के सिरों पर, आर एल जो चित्र में दिया था वो लोड प्रतिरोध है, के सिरों पर निर्गत वोल्टता प्राप्त होती है। ठीक, अगले चक्र जो प्रथम ऋणात्मक अर्धचक्र के संगत द्वितीय कुंडली का यस वन सिरा ऋणात्मक तथा यस टू सिरा धनात्मक हो जाता है। अतः लोड प्रतिरोध के सिरों पर निर्गत वोल्टता प्राप्त नहीं होती है। इसी प्रकार उपरोक्त ग्राफों से स्पष्ट है कि अर्ध तरंग दिष्टकारी द्वारा दी गई प्रत्यावर्ती वोल्टता की आधी तरंग का ही दिष्टीकरण हो पाता है, ठीक है। फिर देखें आगे दक्षता क्या है, तो अर्ध तरंग दिष्टकारी की दक्षता, ठीक है, कितनी है, चालीस दशमलव छः प्रतिशत होती है, क्योंकि इसके द्वारा केवल पचास प्रतिशत वोल्टता का ही दिष्टीकरण हो पाता है तथा शेष वोल्टता का क्षय हो जाता है, ठीक है। फिर देखें आगे क्या है, ठीक है, आगे हेडिंग है पूर्ण तरंग दिष्टकारी, ठीक है। तो क्या है पूर्ण तरंग दिष्टकारी? वह उपकरण जो प्रत्यावर्ती धारा अथवा वोल्टता के पूर्ण चक्र का दिष्टकरण कर दे, ठीक, पूर्ण तरंग दिष्टकारी कहलाता है, ठीक है। और ट्रांसफार्मर आपका ये दिया गया है, ठीक, एसी करंट इसमें आपको दिख रहा है, ठीक है। और यहाँ पर मतलब एसी करंट मतलब प्रत्यावर्ती धारा, ठीक है। तो इसमें आपको ठीक है, आगे आपका चित्र दिया है, इसमें देखें क्या क्या दिया है। इसमें एस वन एस टू आप दी हुई है, ठीक है। और यहाँ पर कुंडली आपकी बनी हुई है, यहाँ पर डायोड डी वन डी टू दिया हुआ है, ठीक है। मध्य निकासी बिंदु भी दिया है। इसके बाद देखिए यहाँ पर ठीक है, आपको बनाना पी एन संधि डायोड भी दिया है। फिर देखिए इसमें ठीक है, क्या लिखना है, ये आपका पूर्ण तरंग दिष्टकारी में क्या लिखना है, लिखेंगे पूर्ण तरंग दिष्टकारी में ट्रांसफार्मर की प्राथमिक कुंडली के साथ, ठीक, निवेशी प्रत्यावर्ती वोल्टता स्रोत संयोजित किया जाता है। ट्रांसफार्मर की द्वितीय कुंडली से दोनों सिरों के साथ दो डायोडों के पी भाग संयोजित किए जाते हैं। ठीक, दोनों डायोडों के एन भागों को परस्पर संयोजित किया जाता है तथा प्राप्त उभयनिष्ठ बिंदु एवं मध्य निकासी बिंदु के मध्य ठीक लोड प्रतिरोध संयोजित किया जाता है। ठीक, मध्य निकासी बिंदु को निर्देशित शून्य विभव बिंदु मानते हैं। कार्यविधि क्या है, ठीक देखेंगे क्या है, निवेशी प्रत्यावर्ती वोल्टता के धनात्मक, ठीक, धनात्मक अर्धचक्रों के संगत द्वितीय कुंडली का यस वन सिरा धनात्मक तथा यस टू सिरा ऋणात्मक होता है, ठीक है। अतः डायोड डी वन अग्रबायस अवस्था में होने के कारण अग्रधारा पी से क्यू की ओर लोड प्रतिरोध में प्रवाहित होती है, ठीक है। ऋणात्मक अर्धचक्रों के संगत यस वन सिरा ऋणात्मक तथा यस टू सिरा धनात्मक हो जाता है, ठीक। अतः डायोड डी टू अग्रबायस अवस्था में होने के कारण लोड प्रतिरोध में पी से क्यू की ओर धारा प्रवाहित होती है। इसी प्रकार धारा की दिशा समान होने के कारण प्राप्त निर्गत वोल्टता दिष्ट वोल्टता होगी, ठीक है। पूर्ण तरंग दिष्टकारी द्वारा आरोपित प्रत्यावर्ती वोल्टता के संपूर्ण तरंग का दिष्टकरण किया जाता है। इसकी दक्षता इक्यासी दशमलव दो प्रतिशत होती है।